Hello friends, welcome back to my channel. मैं ममता, मैं आज आपके लिए कुछ Kitchen Tips लाई हूँ। अंडा जब हम बॉयल करते हैं तो छिलका आसानी से निकल जाए, उसके लिए क्या करें, एक चम्मच तेल डाल दें और एक चम्मच नमक डाल दें, छिलका आसानी से निकल जाएगा। टिप्स नंबर टू है, जब हम मार्केट से लाल मिर्च लाते हैं तो मिर्च में बरसात के मौसम में सीलन पड़ जाती है, तो क्या करें ना, जब मिर्च लाए तो थाली में निकाल कर और इसे एक से दो घंटे कड़ी धूप लगा कर इसे सुखा लें। और उसके बाद स्टोर करने के लिए देखिए हमने एयर टाइट डब्बा लिया है, इसमें हम ऐड करेंगे एक से हाफ चम्मच के करीब हींग। देखिए इस तरह से डालकर हींग को अच्छे से फैला देंगे डब्बे में। और उसके बाद लाल मिर्च जो हमने लिया है, लाल मिर्च को ऐड कर देंगे डब्बे में, पूरा नहीं डालेंगे, आधा ऐड करेंगे। उसके बाद फिर क्या करेंगे, एक चम्मच और हम हींग का पाउडर डालकर बाकी के लाल मिर्च को डालकर एयर टाइट ढक्कन लगाकर इसे आप छः महीना साल भर तक इस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं, कीड़े नहीं लगेंगे। टिप्स नंबर थ्री है, मार्केट से जब हम हरी मिर्च लेके आते हैं तो अक्सर ज़्यादा दिन चलते नहीं हैं, गल जाते हैं। तो क्या करें, देखिए इस तरह से डंठल मिर्च के निकाल लें और अच्छे से मिर्च को धोकर इसे छन्नी में छान लें और इसके जितने भी पानी है ना अच्छे से सुखा लें। देखिए इस तरह से हमने सारे पानी को सुखा लिया है, बिल्कुल पानी नहीं है। और इस तरह से टिफ़िन ले लें, जाली वाली टिफ़िन आपको बर्तन के दुकान में मिल जाएगी या कोई भी एयर टाइट डब्बा ले ले, उसमें आप स्टोर करके रखेंगे, मिर्च सूख जाएगी पर मिर्च आपके गलेंगे नहीं। टिप्स नंबर फोर है, मार्केट से जब हम हरी धनिया लेके आते हैं तो एक से दो दिन के बाद ये गलने लगते हैं, गर्मी के दिनों में, बरसात के दिनों में। तो इसे वन से टू वीक तक स्टोर करके कैसे रखें, तो क्या करें, धनिया के सारे डंठल को पहले रिमूव कर दे और जितने भी इसमें पीली पत्तियां हैं ना सभी को रिमूव करके निकाल दे और अच्छे से इसे साफ़ कर ले। और साफ़ करके कोई भी एयर टाइट डब्बा ले ले और बॉक्स में इसे बंद कर कर आप इसे वन से टू वीक तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपकी पत्तियां धनिया की सूख जाएगी पर ये गलेंगे नहीं, तो आप इस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं। काफ़ी यूजफुल वीडियो है, तो एक बार ट्राई ज़रूर करें और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। टिप्स नंबर फाइव है, मार्केट से भी अच्छा मसाला हम घर पर स्टोर कैसे करें। तो देखिए हमने चार चम्मच लिया है गोटा धनिया, दो चम्मच हमने लिया है जीरा और हमने एक चम्मच सौंफ लिया है, एक चम्मच गोलकी है, चार पांच हमने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं और हमने एक हमने चक्रफूल लिया है और हमने लिया है आठ नौ लौंग, से छः सात हमने छोटी वाली हरी इलायची को लिया है, एक चम्मच है मेथी दाना और हमने छः सात हमने लाल मिर्च लिया है।
तो सभी को क्या करेंगे, मसालों को एक से डेढ़ मिनट के करीब गैस पर पैन चढ़ाकर इसे रोस्ट कर लेना है। बस ज़्यादा नहीं करना है, एक से डेढ़ मिनट ही हमें रोस्ट करना है। बस पैन हमारा अच्छा से गर्म होना चाहिए और फ्लेम को मीडियम रखना है और अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पे न्यू विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो देखिए, हमने गैस का फ्लेम को अब बंद कर दिया है और इसमें हमने चार तेज़पत्ता ऐड किया है और एक बड़ा चम्मच के करीब इसमें हम ऐड करेंगे कस्तूरी मेथी और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। और अब हम लेंगे मिक्सर का जार। तो जार हमारा सूखा रहना चाहिए, पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। तो जार में इसे ऐड कर दिए हैं सभी मसाले को। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक छोटा टीस्पून हमने डाला है हींग, एक टीस्पून हमने डाला है हल्दी का पाउडर और एक चम्मच हमने डाला है काला नमक। काला नमक से बहुत ही अच्छा मसालों में फ्लेवर आता है तो ज़रूर डालें। और एक बड़ा चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर डाला है, तो कॉर्नफ्लोर हमने इसलिए डाला है जब मसाला हम बनाएँगे ना तो इसमें बरसात के मौसम में सीलन नहीं पड़ेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। और जब मसाला पीसे ना तो एक बार में ना पीसे, रुक रुक कर पीसे। तो देखिए हमने इस तरह से मसाले का पाउडर तैयार कर लिया है। कोई भी एयर टाइट डब्बा ले ले और मसाले को इस तरह से आप स्टोर करके आप इसे छः महीना तक अच्छे से यूज कर सकते हैं। कोई भी सब्ज़ी बनाए और ये सब मसाले कभी ख़राब नहीं होंगे और सब्ज़ी भी काफ़ी स्वादिष्ट बनेगी। कोई मसाले डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें। बस पानी के हाथों से इसे ना छुएँ और ढक्कन लगाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं एक अच्छी सी टिप्स के साथ।